हेलो दोस्तों तो सर्दियों में अगर आप अक्सर सर्दी जुकाम का शिकार हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है, जिसे बढ़ाने के लिए अक्सर डॉक्टर विटामिन सी को खाने में शामिल करने की सलाह देते हैं। विटामिन सी का जो स्रोत होता है, आंवले में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते हैं, जिसे खाने से इम्यूनिटी बढ़ती है। तो दोस्तों, आंवला जो होता है वो बहुत ही कसेला होता है, स्वाद में अक्सर लोग कम ही पसंद करते हैं, लेकिन अगर आंवले का अचार बनाकर खाया जाए तो वाह क्या बात है, जिसका स्वाद काफ़ी लाजवाब होता है। तो चलिए आज हम जानते हैं कि आंवले का अचार किस तरह से बनाते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हमने ले लिया है, ये आंवला ले लिया है, एक किलो तक आंवला लिया है और इसको काफ़ी बढ़िया हमने धोकर पोंछ कर बिल्कुल रेडी कर लिया हुआ है।
बनाएंगे, इसका बनाएंगे अचार। तो देखिए, एक से डेढ़ किलो हमने आंवला लिया हुआ था। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको ले लेंगे कुकर। कुकर में क्या करेंगे, इसको हम स्टीम करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने एक कुकर ले लिया हुआ है। कुकर में हम डाल लिए हैं एक कटोरी इसमें पानी। तो आप कोई भी एक कटोरी ले सकते हैं। तो एक कटोरी हमने इसमें पानी डाल लिया है और इसी कटोरी को जो भी आपके कुकर के अंदर एक कटोरी चली जाए तो वो कटोरी हम उसके पानी के ऊपर रख देंगे। फिर ले लेंगे एक छोटी सी प्लेट। प्लेट ऐसी लीजिए जो अंदर चली जाए। तो ये लीजिए, हमने छोटी सी प्लेट ले ली हुई है और उसको हमने इसको कुकर के अंदर डाल दिया है। अब क्या करेंगे, इसी कुकर के अंदर जो हमारे पास वो है क्या प्लेट है, इसी के ऊपर हम ये सारे आंवले रख देंगे। ठीक, तो ये देखिए हमने सारे आंवलों एक एक करके सारे आंवले इसमें हम भर देंगे। तो ये जो भाप है, भाप की इस मदद से हमारा ये आंवला पक जाएगा। तो ये बहुत जल्दी पक के तैयार होता है। अगर आप स्टीम करेंगे, भाप की तरफ करेंगे तो बहुत ही देर लगेगी, बहुत ही देर में पकेगा, तो उसमें गैस की भी बचत हो जाएगी। तो लीजिए हम कुकर में एक सीटी आने तक इसको हम पका लेते हैं। तो लीजिए एक से इसको हम चलिए चलते हैं गैस पे चढ़ाते हैं। तो लीजिए हमने गैस ऑन कर दिया है। अब गैस ऑन करने के बाद इसको हम दो सीटी आने तक खूब बढ़िया से पका लेंगे। तो लीजिए हमारी दो सीटी आ चुकी है, ये हमारा आंवला पककर रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, ये लीजिए हमारा आंवला पक गया है ना।
अब दोस्तों हम ले लेंगे एक थाली और थाली में ये सारे आंवले को एक एक करके निकालेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। तो ये लीजिए हमने सारे आंवले को एक एक करके इसको निकाल लिया। आप देख रहे होंगे ये बीच से फट गया है। तो ये लीजिए हमने इसको बीच से अलग कर दिया। बहुत ही आराम से, बहुत ही जल्दी ये अलग होके तैयार हो जाता है। अब इस क्या करेंगे, इसकी गुठली अलग कर लेंगे और जो ये पीस पीस है इसको हम फाड़ के एक एक प्लेट में सजा लेंगे और इसको रख देंगे पंखे के नीचे। अगर आप धूप में रखना चाहते हैं तो आप कम से कम आधे घंटे के लिए धूप में रख दीजिए ताकि इसका पानी मर जाए। तो चलिए तब से हम पंखे में इसको रख देते हैं। तो लीजिए हमने गुठली अलग कर लिया। ये देखिए हमने तीन प्लेट हमारी इकट्ठी हुई है। तो ये सारे को हम पंखे के नीचे रख देते हैं, तब से पानी ख़त्म हो जाए, तब से हम मसाला तैयार करते हैं। तो ये हमने ले लिया एक पैन और पैन में डालेंगे पीली वाली सरसों। एक कटोरी ले लीजिए, उसी से मेजरमेंट करिए। एक कटोरी पीली वाली सरसों, एक कटोरी काली वाली सरसों और एक कटोरी हमारी ये खड़ी धनिया। खड़ी धनिया हमें आ, मार्केट में अवेलेबल होती है। और एक कटोरी ले ली हमने, थोड़ी सी ले ली है, जीरा। और इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हमने ले लिए दो चम्मच हमने ले लिए मेथी, दो चम्मच जीरा, दो चम्मच मेथी है, सत कम से कम अट्ठारह से बीस हमने काली मिर्च ली है। अब इसको क्या करेंगे, धीमी आंच में करके इसको खूब बढ़िया सा भूंज लेंगे। तो जो हमने कटोरी का मेजरमेंट बताया था, तो आप चाहे तो छोटी सी, चाहे तो आप तीन तीन चम्मच भी ले सकते हैं। तीन चम्मच खड़ी धनिया है, तीन चम्मच आपका काली वाली सरसों है, तीन चम्मच पीली वाली सरसों है, और एक से डेढ़ चम्मच जीरा है, एक से डेढ़ चम्मच मेथी है, अठारह से बीस काली मिर्च है, ठीक है। तो अब चलिए इसको हम लगातार भूंज लिए हैं। अब चलिए ले लेते हैं एक जार, जार में इसको हम पलट लेंगे, लेकिन ध्यान रहे इसको थोड़ा सा आप ठंडा कर लीजिएगा, नहीं तो ये जार में थोड़ा सा लपट जाएगा, ठीक है। तो ये लीजिए हमने इसको रख देते हैं, तब से हम ये ठंडा होता है तब से हम क्या करेंगे, दूसरा काम कर लेंगे। तो देखिए हमने ये जार में इसको पलट लिया है, देख लीजिए आपको दिखा दिए, लीजिए ये इसको हम जार में पलट लेंगे, तब से ठंडा होगा, तब से क्या करेंगे हम थोड़ा सा तेल गरमा लेंगे। तो हम सरसों के तेल में बनाएंगे जिसमें बहुत ही बढ़िया अचार बनकर तैयार होगा। तब से तेल गर्म होगा, लीजिए हमने पीस भी लिया, तेल गर्म हो रहा था हमने इसको पीस लिया। देखिए कितना महीन पेस्ट हमने बना लिया है। मैं पाउडर बनाना है, थोड़ा सा दरदरा रहेगा ना तो स्वाद बहुत बढ़िया आता है। तो लीजिए हमने ये मसाला का पाउडर बिल्कुल तैयार कर लिया है। हमारा तेल भी लगभग गर्म हो चुका है। आप इस तरह हाथ लगा कर देखेंगे तो गर्म कितना करना है कि धुआं फेंकने लगे, जैसे पूड़ी छानते हैं ना, पूड़ी छानते समय तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, उसी तरह आपको तेल गर्म करना है। लीजिए देखिए पूरे किनारे किनारे बबल्स फेंक रहे हैं ना, अब बस इसी तरह आपको गर्म करके अलग कर लिए। चलिए अब अचार की तैयारी करते हैं। एक हमने ले लिया है परात, उसमें हम सारे मसाले को इसमें डाल देंगे। तो ध्यान रहे थोड़ा सा मसाला अलग रख लेंगे, ठीक है। तो अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच हमने हल्दी डाल दी है और दो चम्मच हम इसमें डाल देंगे अमचूर पाउडर डाल दिया है। तो इससे अमचूर पाउडर क्या होता है ना, स्वाद बढ़ाता है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग डाल देंगे, तो हम कम से कम एक पिंच अपने हींग डाल देंगे। हींग क्या होती है, आंवला के लिए बहुत बढ़िया होता है, हींग बहुत स्वास्थ्यवर्धक होता है। अब इसमें क्या डाल देंगे, हम इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। और ये देखिए हमने दो चम्मच ले लिया है, थोड़ा सा तीखा आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप डाल सकते हैं, कोई एतराज़ नहीं है। अब इसमें डाल देंगे स्वादानुसार नमक डाल देंगे। नमक आप इसमें कम से कम आप पच्चीस ग्राम नमक ज़रूर डालिए। और उसके बाद हम इसमें एक किलो आंवले में आप पच्चीस ग्राम नमक पड़ेगा। अब इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा और डाल देंगे हम। अब इसमें क्या करेंगे हम, तो ये जो तेल हमने गरमाया था ना सरसों का तेल, उसी को इसमें पलट देंगे। आप सोच रहे होंगे ये क्या बन गया, ये तो पेस्ट बन गया। तो अभी ध्यान रहे, अभी देखते रहिए, बस यही तो लाजवाब है। अब क्या करेंगे, जब गरम तेल डालेंगे ना तो ये जो मसाला रहेगा वो कच्चापन हट के ये थोड़ा सा पक जाएगा। तो आपने पहले से तो भूंजा ही था, लेकिन थोड़ी सी हल्दी उल्दी थोड़ी सी कच्ची रहती है ना तो पक जाएगी इसमें। अब क्या करेंगे, ये सारे जितने आंवले हैं इसको आप डाल दीजिए। तो आप सोच रहे हैं ये क्या बन रहा है, अचार बन रहा है कि ये कढ़ी बन रही है, क्या बन रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बस देखते रहिए, स्किप नहीं करिएगा, बहुत लाजवाब अचार बनकर तैयार होगा। अब क्या करेंगे, इसको चला लेंगे।
चलाने के बाद इसमें देखिए कहीं मसाला नहीं लगाना, बस वही तो तरीका है। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा मसाला और ले लेंगे, ठीक है। अब ये जो मसाला हमने पीसा हुआ था वही मसाला है, इसमें कोई अलग से नहीं है, वही मसाला हम इसमें के ऊपर डाल देंगे। डालने में थोड़ा सा तेल और गर्मा के डाल दिया। अब क्या करेंगे, इसको खूब बढ़िया सा चला लेंगे। देखिए खूब बढ़िया सा चला लेंगे तो क्या होगा, देखिए कितना बढ़िया सा achar बन गया ना, आप देख सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया सा achar, पूरे achar में मसाले लपट गए हैं। तो ये क्या होता है ना कि बहुत बढ़िया, इसे जल्दी ख़राब नहीं होता। देखिए कितना बढ़िया सा achar बन गया ना। तो क्या करेंगे आप, मेरी वीडियो देखकर आप achar बनाएंगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए हमने achar को चला लिया। अब चलाने में ये हमने एक ले ली है बरनी, और बरनी में हम डाल देंगे। और डालने के बाद दोस्तों इसको खाइए खिलाइए, अरे लबालब मस्त हो जाएंगे, सभी लोग खा के तारीफ़ करेंगे। और ये जल्दी ख़राब नहीं होता, इंस्टेंट achar है, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। और कोई भी झंझट नहीं तो क्योंकि सर्दी के समय में आंवला बहुत ही फ़ायदा करता है। आंवला सभी को बहुत खाना चाहिए क्योंकि विटामिन सी का स्रोत होता है, इससे बाल त्वचा बहुत फ़ायदा करता है। तो चलिए वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।